मुझे गाली देने से और पप्पू यादब को मरवा देने से मैं ओडियो नहीं सुनाओगा एक ओडियो में न तो उनके लोग कह रहा कि अब अंती में है उनका जब आपने खुद करोरों का पैसे का लागत से परसिक्षन कि आपने ड्राइबर परसिक्षन केंद्र बनाया भारत सरकार के मंत्री उपमुक मंत्री सुसील मोदी रूडी जी खुद सबी लोग उद्गाटन किये तो एक लोता परसिक्षन केंद्र बंद क्यों हो गया क्यों पैसा कहां गया एक दूसरी चीज रूडी जी से मेरा आग रहा है कि आप डाली दे हमको राजनिती के हैं मैं ओडियो नहीं सुनाओंगा एक ओडियो में न तो उनके लोग कह रहा कि अब अंती में है उनका गाली गलोज तक है वो जवरत होगी तो मैं आपको सुना दूँगी उनके राइट हैंड और लेफ्ट हैंड जो हैं वो गाली गलोज कर रहे हैं कहीं ठोन पर जितने अब रहम सब्दों का दी मुझे गाली देने से और पप्पू यादब को मरवा देने से यदि एम्बूलेंस फ्री हो जाए बिहार में और दबाई और नर्सिंग हो तो मरवाने की जुरत नहीं परेगी हम खुदी आत्मत क्या कर देंगे आप चिंता न करिए यह हमी सन्यास ले लेंगे बिहार छोड़ देंगे कसम का लेंगे कि कभी हम आएंगे ही तीस्ती चीज जोनौने पत्र में लिखा है कि हमारे और एंबूलेंस चल रहे हैं यह अबूलेंस ड्यावर कर नहीं तो भी तो आप यदि बताईए कि यह सरकार का पैशा जंता का पैशा है दिएम इसके उतरेटी स्लीप होते हैं वो सिंगीनेचर करते हैं आप इसको कहीं कैसे लगा सकते आप सिर्फ recommend कर सकते हैं आप इसको किसी पंचायट में नीजी लोगों के घर पे नहीं दे सकते हैं किसी मुख्या के हाथ में नहीं दे सकते हैं आप या तो सदर अस्पताल में होगा या तो ब्लॉग के अस्पताल में या तो पंचायट में कोई सरकारी अस्पताल है तो वहां कि कमी है नेताओं के भीतर, नियत सही नहीं है, कोई प्रिंस्पुल नहीं है इन नेताओं के भीतर की, कब हम को क्या करना चाहिए, जब मरने लगेंगे, तो डॉक्टर की बाली है सार, 18 के बाद आज तक बाली नहीं हुए, यह कहते हैं कि परसिक्षित ड्रैवर, जब लैसंस किसी ड्रैवर को मिलता है तो वो परसिक्षित हो जाता है, किस ड्रैवर को हैवी लैसंस की जोरत है, और किसको नहीं जोरत है, चौथी चीज, यह अपने ऑफिस में और अपनी बड़ी-बड़ी तस्वीर लगा करके, जह प्रभास पता है, जहां सरकार का पैसा लगा, उसक कभी डॉक्टर और कभी एक भी वह करमचारी नहीं रहे